हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar fireman परीक्षा तथा Bihar Excise Constable परीक्षा 2022 के लिए हम लोग सामान्य हिंदी का सीरीज स्टार्ट किए हैं। आज Class-7 है जिसमें उपसर्ग तथा partayay देखने वाले हैं। यहाँ से महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है आपके परीक्षा के लिए, तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। उपसर्ग किसे कहते हैं सबसे पहले ये हम देखते हैं, ठीक। उपसर्ग, इसका परिभाषा देख लीजिए, बहुत साधारण तरीके से मैं आपको बताऊंगा। उपसर्ग ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द के पूर्व जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं या उसके अर्थ में विशेषता ला देते हैं। अर्थ में परिवर्तन कर देगा या अर्थ में विशेषता ला देगा। यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण जानने वाला ये बात है कि ये शब्द के पहले जुड़ता है, शब्द के पहले जुड़ता है, ये जरूर याद रखिएगा, आपसे पूछता है, ठीक। जैसे उप जोड़ गया है कार में, उप जोड़ गया है कार में तो क्या बन गया है, उपकार बन गया है, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं, तो यहाँ पर उप जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, उपसर्ग हो जाएगा, ठीक। उपसर्ग जो शब्द के पहले जोड़कर शाब्दिक अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, जैसे कार में उप जुड़ गया है तो उपकार हो गया है, ठीक। हिंदी भाषा में प्रयुक्त होने वाला उपसर्ग मुख्य रूप से तीन भागों में, ये पूछ सकता है कि मुख्य रूप से कितने भागों में, तीन भागों में विभाजित किया जाता है। मात्र यही पूछ सकता है कौन कौन भाग का नाम पूछ सकता है, ठीक, ये याद रखिएगा। जैसे संस्कृत के कुछ उपसर्ग होते हैं, हिंदी के कुछ उपसर्ग होते हैं और आगत उपसर्ग, यहाँ पर देख सकते हैं कुछ आगत उपसर्ग होते हैं। तो ये आपको तीन भागों में मुख्यतः उपसर्ग का उपयोग किया जाता है हिंदी में, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक। अब चलते हैं partayay की ओर। Partayay यहाँ से भी बनता है प्रश्न। Partayay देखिए, सीधे उपसर्ग के उल्टा प्रत्यय होता है। क्या होता है, परिभाषा देख लीजिए। वे शब्द जो दूसरे शब्द के अंत में जुड़कर अपनी प्रकृति के अनुसार शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। तो partayay क्या करता है, शब्द के अंत में जुड़ता है, याद रखिएगा। उपसर्ग क्या करता है, शब्द के पहले जुड़ता है, और दोनों का काम क्या है, शब्द में अर्थ बदल देना, मीन्स कि शब्द का आर्थिक मतलब कि उसका मीनिंग जो है बदल देना, शब्द का अर्थ क्या कर देना, परिवर्तन कर देना, ये ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए partayay का कैसे बना है, तो partayay जो शब्द है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रति धन अय, प्रति और अय से मिलकर बना है partayay। और यहाँ पर देखिएगा प्रति का मतलब क्या होता है, साथ में। प्रति का मतलब होता है साथ में लेकिन बाद में, साथ में तो होगा लेकिन बाद में होगा, ठीक। और अय का अर्थ होता है चलने वाला, इसका मतलब कि partayay का अर्थ होता है साथ में पर बाद में चलने वाला, साथ में चलेगा लेकिन बाद में चले, बाद में लगे मतलब चलने वाला, ठीक। ये होता है आपको partayay का अर्थ। बहुत साधारण तरीका से मैं आपको बताया, आप समझ गए होंगे। यहाँ पर देखिए, जिन शब्दों का स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता वे किसी शब्द के पीछे लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, ठीक। जो कोई स्वतंत्र उसका अस्तित्व नहीं होता वो किसी शब्द के पीछे लग जाएंगे और उसके अर्थ में ही पूरी तरीके से परिवर्तन कर देंगे। Partayay का अपना अर्थ नहीं होता है, ये ध्यान में रखिएगा। Partayay का कोई अपना अर्थ हो, नहीं होता है और न ही इनका कोई स्वतंत्र अस्तित्व होता है partayay का। तो दो चीज़ मैंने आपको पढ़ाया यहाँ पर, ठीक।
यहाँ पर प्रत्यय का उदाहरण देखिएगा, ये देख लीजिए, सामाजिक, सामाजिक शब्द में समाज में एक लग गया है तो ये सामाजिक शब्द बन गया है, तो एक यहाँ पर जो हो जाएगा ये क्या होगा, प्रत्यय होगा। वैसे आप देख सकते हैं सुगंधित, सुगंध में इत लग गया है तो ये हो गया है क्या, सुगंधित। इत का और इक का कोई अपना शाब्दिक अर्थ नहीं है, ये आपको शब्द के अंत में लगता है तो उसका अर्थ पूरा बदल दे रहा है, ठीक। भूलना, अक्कड़, अक्कड़ का कोई आपको शाब्दिक अर्थ नहीं होता, लेकिन भूलना के साथ आपको लग जाए मतलब कि उसके पीछे में तो भुलक्कड़ हो जाता है, जो भूलने वाला भुलक्कड़, ठीक। ये मीठा धन आस, मिठास हो जाएगा, ठीक। तो ये जो लोहा, लोहा धन आर, लोहार, मतलब ये आपको क्या हो जाएगा, प्रत्यय हो जाएगा। तो दो चीज मैंने पढ़ाया आपको, उपसर्ग जो शब्द के पहले लगकर शाब्दिक अर्थ बदल दे, प्रत्यय जो शब्द के अंत में लगकर उसका शाब्दिक अर्थ बदल दे। चलिए अब टेस्ट दीजिए कि कितने अच्छे तरीका से आपने ध्यान से देखा वीडियो, ठीक। ये सभी क्वेश्चन आपको ध्यानपूर्वक देखना है और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं एग्जाम हॉल में, ठीक। देखिए उपसर्ग का प्रयोग होता है, उपसर्ग का प्रयोग होता है ये आपको बताना है। तो उपसर्ग का प्रयोग कहाँ होता है, तो शब्द के शुरू में, शब्द के शुरू में लगता है उपसर्ग, ठीक। जो धातु या शब्द, जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं, जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं, जो अंत में लगता है शब्द के उसे प्रत्यय बोला जाता है। क्या बोला जाता है, प्रत्यय बोला जाता है, ठीक। शब्द के अंत में लगेगा तो प्रत्यय, और शब्द के पहले लगेगा और शाब्दिक अर्थ बदल देगा तो शब्द के जो पहले वाला शब्द लगता है वो आपको उपसर्ग होता है, और जो लास्ट वाला जो शब्द लगकर शाब्दिक अर्थ बदलेगा वो प्रत्यय होता है, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा। प्रख्यात में प्रयुक्त उपसर्ग है, प्रख्यात जो है इसमें प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है ये आपको बताना है। तो इसमें है प्रख्यात, ख्यात में आपको प्र लगा हुआ है उपसर्ग, आपको प्रख्यात ये बन चुका है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, लेखक शब्द में, लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा है। प्रत्यय लगेगा तो ऑब्वियसली सी बात है अंत ही में लगेगा। लेखक तो ये कौन लगा है ये आपको बताना है। तो लेख में आपको क्या लगा है, यहाँ पर देख सकते हैं ये लगा है अक, लेख में अक लगा है तो लेखक हो गया है, ठीक। तो फोर के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, निम्न में से किस शब्द में प्रत्यय लगा हुआ है, इसमें से बताना है कि कौन सा शब्द है जिसमें प्रत्यय लगा हुआ है पहले से ही, ठीक। तो यहाँ पर देखिएगा इसका आंसर हो जाएगा डी। डी क्यों होगा, तो जादू में गर लगा हुआ है, लास्ट में लगा है प्रत्यय, जो गर लगा हुआ है ये जादू में, तो जादूगर बन गया है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा, ये पूछ सकता है। फाइव के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी। क्वेश्चन नंबर सिक्स के अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग है। उपसर्ग वही जो शब्द के पहले लगता है और शाब्दिक अर्थ बदल देता है। तो अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है ये आपको बताना है। तो अनुवाद में जो प्रयुक्त उपसर्ग हो जाएगा ये आपको वाद में अनु लग गया है तो अनुवाद बन चुका है, ठीक। तो ये आपको अनु हो जाएगा, ये आपको उपसर्ग। और आज का लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ से, और आंसर भी मैं नीचे लिख दिया हूँ, वो मिला लीजिएगा। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, ये तो आप आराम से बता देंगे, आंसर दिखा ही दे दिया। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है ये आपको बताना है। तो उपसर्ग जो शब्द के पहले लगता है तो कार में उप लग गया है तो उपकार हो गया है। ये एग्जाम्पल में भी मैंने आपको बताया था, कार में उप लग गया है तो आपको उपकार हो गया, ठीक।
तो ये आपको सेवन के आंसर ए हो जाएगा। टोटल मैंने क्वेश्चन कराया जो इससे रिलेटेड था और ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं आसान आसान उपसर्ग और प्रत्यय से, लेकिन अगर आप नहीं जानते इसका मतलब तो आप क्वेश्चन गलत कर कर आ जाइएगा, ठीक। इसलिए मैं सोचा छोटा सा चैप्टर है, यहाँ से क्वेश्चन बार बार आता है, आपको करा दो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी मन में डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।